वेल अभी अभी एक बड़ी शौकिंग खबर आई है जिससे डेफिनेटली पेरो तले की जमीन जो है खिसक जाएगी जिसे कई सारे आई थिंक 90s के किद्स ने इस्पेशली और अभी के भी जो बच्चे है अभी के भी जो टीनेजर्स है उन्हें हारी पॉर्टर ये सीरीज ज है काफी जादा अच्छे से याद होगी कई सारी मुवीज बने हैं हारी पॉर्टर पर और उस मुवी में एक बहुत ही मशूर एक बहुत ही पॉपलर आक्टर थे जिनकी अचानक से डेथ हो चुकी है अभी तक उनके डेथ के पीछे का कारण सामनी ने आया है लेकिन उनकी जो एजेंट है उन्होंने इस दुखत खबर को शेर किया है 72 यह की उमर में हागर जो एक जेटल जायंट थे और एक मेंट और एक फ्रेंड थे हैरी के हारी पॉर्टर का उन्होंने कई बार साथ दिया है बड़े दाड़ी वाले उनका जो लुक था स्टाटिं बच्चे उन लेकिन बाद में जब पता चला कि यहीज वेरी नाइस परसन भले वक हाफ जायंट है फिर भी उनका दिल एक मॉम का दिल था काफी प्यारा उनका कारेक्टर था उस कारेक्टर को काफी लोगों ने पसंद किया और हैरी पॉर्टर के साथ उनका जो रश्ता है वो एक बहुत बहाँ पे वो मौजूद थे और एक बहुती दुखत खबर है 72 यूर्स की उमर में उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया है रॉबी कॉल्टरा ने इनका नाम था स्कॉर्टिश आक्टर थे और उन्होंने एक बहुती खास भुमिका जो है 2006 से 2011 के बीच जतने भी हा हारी पॉर्टर के मुवीज में उन्होंने काम किया है और लोगों को उनके परफॉर्मेंस को लेकर उनके काम को लेकर हमेशा ही सरहाया गया है प्यार दिया गया है और किसी को भी लगा नहीं था कि हारी पॉर्टर के जो ये पॉपलर आक्टर है जिन्होंने 2006 से 2011 के वी जो इस तरीके से उनकी अचानक से मौत हो जाएगी उनकी जो एजेंट है मिस राइट उने इस बारे में बताया है कि चालीस साल से मैं उन्हें जानती थी और मैं उनकी एजेंट थी I feel very very proud कि मैं इतने बड़े आक्टर की एक एजेंट थी मैं काफी जदा मिस करने वाली हमारे 40 साल का association रहा है I will miss him इस तरीके से वो कहते हुए नज़राई Well हम भी यही कहेंगे कि रॉबी जी क्या आत्मा को शान्ती मिले मेहिर स्टन पीस